Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश का वायरल पेपर जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में चार मार्च को आने वाला है। हंड्रेड टेन परसेंट ये गारंटी है कि आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार चौबीस में चार मार्च को यही पेपर आएगा। तो आप इस पेपर को पूरा तैयार कर लो और ये पूरी पेपर सॉल्यूशन के साथ है।
आप लास्ट तक वॉच कर लेते हो तो आपका सत्तर नंबर इंग्लिश में बिल्कुल पक्का हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हंड्रेड टेन परसेंट ये जो पेपर मैंने देखा ये बिल्कुल वायरल पेपर है और यही पेपर आपका बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले पेपर मिलता था आपको, इसमें रोल नंबर और यहाँ पे नेम अपना भर देना है। यहाँ पे आपको प्रिंटेड पेज की संख्या मिलेगी और ये होता है नौ सौ सत्रह आपका विषय का कोड होता है, ठीक है, और ये होता है आठ सौ इक्कीस जी डी पेपर का कोड होता है। तो ये पेपर मैंने बताया कि हंड्रेड टेन परसेंट वायरल है और गारंटी के साथ ऐसा पेपर ही आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे time three hour fifteen minute यानी ये पंद्रह तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपको समय मिलता है और जो मैक्सिमम मार्क्स है वो सेवेंटी मार्क्स है, ठीक है, सत्तर नंबर का। इसमें कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखा है, क्या दे रखा है, फर्स्ट पंद्रह minute are allowed to the candidate for reading the question paper. प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। ऑल क्वेश्चन are compulsory, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। This question paper is divided into two part, part A and part B. यह प्रश्न पत्र दो भागों में बटा है, पार्ट ए एंड पार्ट, ठीक है, part A and part B में बटा हुआ है। Part A consist of two multiple choice question carrying one marks each. जो आपका पार्ट ए है वो उसमें बीस तो मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन है, यानी बहुविकल्पी टाइप के प्रश्न है जो कि एक एक नंबर के दिए गए हैं, ठीक है। Read the question wise introduction and all and marks you answer the given O M R sheet. आपको सबसे पहले क्वेश्चन के आंसर को पढ़ना है, ठीक है, उसके बाद ओ एम आर सीट पे उसके आंसर देने हैं। Do not erase, cut or use whitener on the O M R sheet. सही उत्तर भरने के बाद आपको उसे काटना नहीं है, इरेज नहीं करना, ना ही व्हाइटनर का यूज करना, ठीक है। Part B consist of the descriptive type question. जो पार्ट बी है उसमें वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न दिए गए। नेक्स्ट है कि marks are indicated against इस क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन के आगे लिख दिया गया कि कौन सा कितने नंबर का है। तो सबसे पहले यहां से शुरू होता है आपका पार्ट ए, और ये पेपर जो है पूरी सॉल्यूशन के साथ आपको मिलेगी, ठीक है, विथ सॉल्यूशन है, तो आपको कुछ भी नहीं करना। सत्तर नंबर आप भी अगर अपने बोर्ड एग्जाम में लाना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इन फ्यूचर आपको इसी तरह के वीडियो देखने को मिलेंगे। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सबसे पहला पार्ट ए आपको आता है जो कि ट्वेंटी मार्क्स का है। कितने मार्क्स का ये? ट्वेंटी मार्क्स का है, जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पे देना है। इसके लिए आपको वन आवर का समय दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है question number one two three, read the following passage carefully and choose the correct option to the answer the question that follow. यानी कि आपको क्या करना है, इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और इसमें से पढ़कर कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए उसमें से सही आंसर आपको बताना है।
तो आपको इस तरह से एक क्या दे दिया गया है, पैसेज, इसे आपको क्या करना है, केयरफुली पढ़ना है। Third the house and the grounds belong to my grandparent, the magnificent old banyan tree was mine chiefly because grandfather at sixty five could not longer claim it. इसे आपको पढ़ना है, ठीक। सिंपली इस तरह से हम पढ़ लेते हैं ये पूरी चीजें। अब इसके पीछे क्या क्या क्वेश्चन है वो देखते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन दे रखा है कि the writer says that, यानी इस इस the writer says यानी लेखक कहना चाहता क्या है, the trees belonged to him because, ठीक है। तो क्या कहना चाहता है, his grandfather had gifted it to him, गलत, ठीक है। His grandfather was too old to climb it, यही कहना चाहता, तो ऑप्शन नंबर आपका नेक्स्ट है आपका the tree was, ठीक है, यानी कि the tree was में क्या है, इसमें आपका दे रखा था क्या, his grandfather was too old to climb it, ये करेक्ट है। He was very fond fond of it, ठीक है, ये गलत है। His friend the squirrel live in, ये भी गलत है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कि the tree was, ठीक है, as old as the grandfather, as old as the house, as old as Dehradun, as old as the writer, ठीक है। तो ये इसमें आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एज ओल्ड एज देहरादून। तीसरा है कि the writer could hide behind the tree because it was old, क्योंकि वह बूढ़ा था। It had branches with thick green leaves, ठीक है। He was small, there were many creature on the tree, ठीक है। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होने वाला है, तो इसमें से it had branches with thick green and leaves थे, ठीक है। एंड इसके बाद फोर टू एट है, choose the correct option to the answer the following. यहां से चालू हो जाता है आपके grammar, I him a cycle on his birthday, ठीक है। तो गिव भराएगा कि गिवन की गिव की गिविंग, तो इसमें भराएगा गिव, ठीक है, यानी उसके बर्थडे के दिन मैंने उसे क्या दिया, बाइसिकल गिफ्ट में दिया। अगर है कि सीता सिंग्स वेरी गुड, ठीक है, यानी सीता बहुत अच्छा गाती है, सी is a, ठीक है, सिंगर है कि डांसर है कि म्यूजिशियन है कि नन ऑफ this है। तो इसमें से सीता जो है वो क्या है, सिंगर है, तभी तो अच्छा गाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये वाला करेक्ट हो जाएगा, ये वाला। तो छठा है कि in studies he is in games and good both, ठीक है, इसे आपको सही तरीके से बैठाना, ये इधर पहले सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, तो सब्जेक्ट आपका क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब is हो जाएगा, ये पहला हो गया ही, ये दूसरा हो गया इज, इसके बाद इसमें क्या है, ये वर्ब है, ये हो जाएगा आपका good, he is good in, ठीक है, इन आपका चौथा हो जाएगा, किसमें नहा रही है, बाथ में, ये पांचवा हो जाएगा बाथ, फिर स्टडीज एंड गेम, स्टडीज छठा हो जाएगा एंड गेम, ठीक है, ये आपका पूरा का पूरा सातवां हो जाएगा। तो देखिए इसमें he is good, he is good, ठीक है, in bath studies and game, ये वाला आपका करेक्ट बन गया, ठीक है।
ये नहीं होगा। He is both good in studies and in game, ये नहीं होगा करेक्ट, ठीक है, ये करेक्ट हो गया। सातवां की which of the following incorrectly spelled, यानी वर्तनी किसका शुद्ध है आपको वो बताना। वंडर का ये है कि बलंडर क्या है कि थंडर का है कि स्प्लेंडर का है। तो इसमें दे रखा है वंडर, बलंडर, थंडर, स्प्लेंडर, ठीक है। तो इसका जो वर्तनी शुद्ध है वो किसका है, ये थंडर का शुद्ध है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। He is suffering from fever, ठीक है। तो इसमें क्या भरा जाएगा, फ्रॉम भरा जाएगा यहाँ पे, तो इस तरह से आप फ्रॉम इसमें भर देना। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट आता है नाइन टू टेन, आपको क्या करना है, read the passage given in below, choose the correct option to the answer question that follow, ठीक है। तो अभी आपको क्या बोल रखा है, read the passage given below, choose the correct option to the answer the question that follow, यानी सबसे पहले आपको इसको पढ़ना है एंड इसके नीचे देख क्वेश्चन के आंसर देना है। तो इसमें से नवा आता है it is really getting bad now, it refers here to, कहाँ पे उसे रेफर किया गया इसके बारे में आपसे पूछ रहा है। तो हेल स्टोन्स, ठीक है, ओले के के रूप में गेटिंग उसे क्या मिला, bad now to refers here to hail stones, यानी तूफान, ठीक है। इसके बाद दसवां है कि Lencho hoped it would pass quickly because, तो the ripe corn would flourish more, the ripe corn would be destroyed in it, the land was overflowed, the house would get down, ठीक है। तो इसमें आपका दसवां का ये वाला option the the ripe corn would be destroyed it in it, ठीक है, उसके फसल क्या हो गए थे, नष्ट हो गए थे। ग्यारह से तेरह की choose the correct option to the answer the following question, what did Lencho thinks of the post office employees, ठीक है। तो देखो bunch of crook, rude, unhelpful, proud, ठीक है, यानी जो लेंचो का हेल्प करता है पोस्ट ऑफिस उसे लेंचो क्या कहता है इसके बारे में पूछ रखा है। तो वो कहता है कि ये बंच ऑफ क्रुक्स है, ठीक है। एंड बारह नंबर की what began Mandela's hunger for the freedom, the fact that it had already been taken away from him, his obligation towards people, his obligation towards family, he was born to fight, ठीक है। तो इसके विषय में उसका क्या संदर्भ था, ये था कि the fact that is had already been taken away from him. इसके बाद तीसरा who is the author of Coorg, Coorg के जो आथर है वो कौन है, Arup Kumar Dutta, Lokesh Abrol, Lucia Rodrigues, none of the above, ठीक है। तो देखो जो कुर्ग के आपके वो आथर थे वो कौन थे, लोकेश अब्रोल थे, ठीक है। लोकेश अब्रोल आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये पूरी क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन के साथ है। आप अपने इस क्वेश्चन पेपर को फ्रेंड को भी शेयर कर दो ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके, ठीक है। टेलीग्राम, व्हाट्सएप, मैसेंजर कहीं भी शेयर कर सकते हो। और वीडियो सबसे पहले तो आप लाइक कर दो, ठीक है। Read the given extract and choose the correct option to answer the following question. अब देखो आपको इसको रीड करना है, ठीक है। He hears the lost voice at night, the patrolling cars and the stars with his brilliant eye at the brilliant star.
इसके बाद पूछ रखा who compose these line, इसे किसने कंपोज किया है। दे रखा है Carl Sandburg, Robert Frost, Leslie Norris, Robin Klein, ठीक है। तो इसको किसने कंपोज किया है, तो वो किया है आपके ये लेस्लाई नोरिस, ठीक है। पंद्रह की what does he hear at night, ठीक है, वो रात को क्या सुना, voice of the caretaker, last voice of the patrolling cars, voice of co animals या जू सराउंडिंग। क्या सुना वो लास्ट रात को, तो वो सुना था आपका last voice of the patrolling car का लास्ट आवाज सुना था। इसके बाद है sixteen to twenty, choose the correct option to the answer the following question, who was Mister Pumphrey, ठीक है, मिस्टर पंफेरी कौन थी, the mad थी कि the caretaker थी कि the nurse थी कि the mistress थी, कौन थी, ठीक है, तो ये थी the mistress, ठीक है। इसके बाद भोले, यहाँ पे देखा Bholi was the daughter of, ठीक है, सत्रहवां किसकी डॉटर थी भोली, किसकी पुत्री थी, कलेक्टर रामलाल, तहसीलदार रामलाल, इंस्पेक्टर रामलाल, यहाँ पे नंबेरदार रामलाल, ठीक है, यानी किसकी पुत्री थी जो रामलाल थे, उसके पिता क्या थे, तो उसके जो पिता थे वो ये थे नंबरदार, ठीक है, नंबरदार रामलाल। अट्ठारह नंबर है did they find the lost necklace, ठीक है, नेकलेस मतलब गले का हार, no as not mentioned may be, ठीक है, क्या था, तो ये अट्ठारह का आपका नो था, ठीक है, did they find the lost necklace, तो no they find the lost necklace, तो नो लगाकर डिड की जगह पे आप बना सकते हो। यहाँ पे कि रिचार्ड इब्राइट वाज, क्या थे रिचार्ड इब्राइट थे, वो क्या थे, एक्टर थे कि सिंगर थे कि इंजीनियर थे कि साइंटिस्ट थे, तो ये एक साइंटिस्ट थे, ठीक है। बीसवां की who was the thief of the story, the thief story, thief story में थीफ कौन था, चोर कौन था, हरि सिंह था कि अनिल था कि मंगल पांडे था कि सुरेश था, ठीक है, तो इसमें हरि सिंह था, तो ये तो आप जानते हो, ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से शुरू हो जाता है आपका पार्ट बी, ठीक है, पार्ट बी को कैसे लिखना है, कैसे तैयार करना है, इंग्लिश की कॉपी कैसे आपको लिखना है, पूरा नंबर मिले, यहाँ से हम चीजें देखेंगे। इसके नीचे भी क्वेश्चन दे रखा है, सबसे पहले बोल बोलता है कि क्वेश्चन को पढ़ो, बट आप सबसे पहले आंसर ये क्वेश्चन को इसको पढ़ो, पैसेज को मत। दे रखा है कि what was the problem faced by our ancestor, ठीक है, एंसेस्टर कौन से प्रॉब्लम को फेस कर रहे थे, यहाँ दे रखा है कि our ancestor had great difficulty in the getting books, getting books की प्रॉब्लम को फे, फेस कर रहे थे, ठीक है। इसका लिखेंगे our and यहाँ पे our ancestors faced the problem of the getting books, ठीक है, गेटिंग बुक्स के प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। यहाँ क्वेश्चन नंबर डाल देना है, ऊपर में आपको डालना है पार्ट बी, ठीक है, इस तरह से पार्ट बी डाल देना है। ये चीजें यही चीजें एग्जामिनर देखता है। और यहाँ पे हम रीडिंग करें तो यहाँ पे आपको क्या डाल देना है, रीडिंग, इस तरह से। तो ये हो गया आपका रीडिंग। इस तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में ब्लैक पेन से इसे डालना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, now our difficulty is what to read, how can we overcome this difficulty. तो इसका मतलब क्या हुआ आपको, तो यहाँ पे देख सकते हो आप कि we can overcome this difficulty by being careful about the choice of books, ठीक है। तो यहाँ पे इसका choice of there for choice of book था। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें नेक्स्ट इसमें देखा what is the opposite of the word evils, ठीक। इविल्स का अपोजिट क्या होगा, गुडनेस होगा। क्या होगा, गुडनेस होगा, अच्छा होगा। और इसके बाद find word in the passage with the means for the fathers, ठीक है। फॉर फादर्स का मतलब होगा एंसेस्टर्स, तो ये वाला करेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। ये पूरे का आंसर हो गया A B, what to now our difficulty is what to read, how can we overcome this the difficulty, इसका हमने लिख दिया। अब यहाँ से आ जाता है writing, write a letter to the friend inviting him to attend sister marriage, यानी सिस्टर की मैरिज के लिए आपको क्या लिखना है, एक लेटर लिखना है। इसको आप कैसे लिखोगे, ठीक है। लेटर लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा, आपका पता लिख देना है। कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो, जैसे आप प्रयागराज में रहते हो, आप वाराणसी में रहते हो, आप लखनऊ में रहते हो, आप गोंडा में रहते हो, तो उसके अपने अपने गांव का नाम और वो कॉलोनी का नाम पता लिख दो, ठीक है। गोंडा रहते हो तो गोंडा बहराइच लिख दो, अगर प्रयागराज लिखते हो तो प्रयागराज लिख दो, ठीक है। डेट उस दिन का डाल देना चौबीस अगस्त दो हज़ार चौबीस। अब इसके बाद डियर विनोद जिसको आप लिख रहे हो, how are you, आप कैसे हो, I hope you are doing well, आप अच्छे होंगे। I am writing this letter to share this joy with you, मैं ये पत्र लिखते हुए मुझे खुशी महसूस हो रही। I am happy to inform you, मुझे यह पत्र लिखते हुए खुशी महसूस दैट की my sister's marriage ceremony is fixed, मेरे दीदी का शादी फिक्स हो गया है। The wedding is on September five दो हज़ार चौबीस, यानी कि पाँच सितंबर दो हज़ार चौबीस को शादी होना तय है। I invite you to join the ceremony with your family, मैं आपको इनवाइट करता हूं अपने फैमिली के साथ इस सेरेमनी का ज्वाइन करो, ठीक है, यानी जुटो। I am waiting for you to come, अब मैं आपके आने की प्रतीक्षा कर रहा हूँ। यहाँ पे convey my regards to your parents, और आपके माता पिता से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। और your loving, आपके जो प्यारी है वो राधा जी लिख रहे हैं, तो जो भी लिख रहा है वो उसका नाम रहेगा, ठीक है। ये चीजें हो गई। इसके बाद आता है write an application to the principal requesting him to make a regular arrangement for the evening games. अब देखो इसको कैसे लिखना है इवनिंग गेम्स के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है ये चीजें, to the principal M V M inter college Bareilly, date सात जुलाई दो हजार चौबीस, subject requesting for the arrangement of the evening game, ठीक है। इसको जरूर लिखना ब्लैक पेन से। सर लगाने के बाद कहूँ most respectfully I beg to say, बहुत सम्मानपूर्वक या आदरपूर्वक आई बेग टू से मैं कहना चाहता हूँ, the most So say that most of the student of the ये इसका, ठीक है, ninth B are eager to play football and hockey, there is no arrangement in the college. I therefore request your good self to make arrangement for regular evening games for the participate. I shall be highly obliged. Your obediently Mukesh Rana. ठीक है, जो क्लास हो उसको लिख देना। इस तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपको तीसरा आता है write report on Diwali celebration your in your village of the city in about eighty to hundred word. ठीक है, यानी कि दीपावली पर आपको रिपोर्ट लिखना है अस्सी से सौ वर्डों में, आपकी विलेज में कैसे मनाया जाता है। प्रिपरेशन लिख सकते हैं, लाइटिंग लिख सकते हो, worship of the goddess Lakshmi and the Ganesh, firework fireworks and the crackers, silence at eleven P M. ठीक है, roads and the park looked dirty in the morning. इन सब चीजों के ये हेडिंग के अंतर्गत आप लिखना है दिवाली पर रिपोर्ट। अगर ये नहीं लिखना चाहते तो write an article on the pollution, यही बच्चे सबसे ज्यादा लिखते हैं। About eighty to hundred words, introduction and meaning. ठीक है, सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है कि क्या है और उसकी मीनिंग क्या मतलब होता है। तो देखो ये हमने कुछ लिखा है इसके अंतर्गत, ये हंड्रेड वर्ड में, ठीक है, कितने वर्ड में, हंड्रेड वर्ड में, इतना ही आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। तो सबसे पहले आपको हेडिंग डालना है क्या, इंट्रोडक्शन एंड the meaning. तो intro pollution happiness when harmful stuffs gets into the nature and the makes things bad, there are the different kinds of pollution. कई प्रकार के होते हैं, लाइक्स डर्टी एयर, गंदी हवा, डर्टी वाटर, डर्टी सॉइल, गंदी मिट्टी, too much a noise and too much light. The source of pollution are the diverse, ranging from the industrial activities to the household waste. Pollution has survey यहाँ पे consequence on ecosystem, human health and the overall well-being of our planet. Addressing pollution is the collective responsibility that requires global awareness and the sustain ये sustainable practice. Government play a sir यहाँ पे circle role in the enforcing regulation, promotion renewable energy source and the raising awareness about the importance of the of environmental conservation. ठीक है, ये चीज इस तरह से लिखना है। ये पूरे में आपको प्रिवेंशन आपको harms cause by the pollution, kinds of pollution में लिख सकते हो, वाटर पॉल्यूशन, ठीक है, और एयर पॉल्यूशन और सॉइल पॉल्यूशन, ठीक है, केमिकल पॉल्यूशन। कंक्लूजन लिखना है। इसके बाद rewrite the following sentence by the changing into the indirect speech. ठीक है, यहाँ पे दो रखा है इनडायरेक्ट स्पीच में आपको चेंज करना है, कैसे कैसे लिखना है। तो सबसे पहले दे रखा है मोहन Mohan said to me, मुझसे कहा, are you write a letter, writing a letter, क्या तुम पत्र लिखोगी, लिखती हो। तो यहाँ पे रहेगा मोहन, कैसे बनेगा देख लो, मोहन आस्क्ड मी, पूछ ही रहा है, आस्क्ड मी, अब आर को हटाकर इफ लगा देंगे, इफ, ठीक है, if I you गया मोहन के पास, तो इसका हो जाएगा I was, was है तो वाज लगा देंगे इसको, ठीक है, I was, इसके बाद writing a letter, writing a letter, इस तरह से आपको इसका बनाना है ये indirect speech. Change the following into passive voice. अब देखो यहाँ पे पीपुल वाला है, people always admire the freedom fighters, तो इसका कैसे बनेगा, ठीक है। सबसे पहले आपको the freedom fighter ही उठा लेना है, ये the freedom fighter, यहाँ पे हम लिखेंगे कि the freedom fighter fighters, इसके बाद क्या लिखेंगे, the freedom fighters are लगाएंगे, ठीक है, आर, इसके बाद always admire by the people, always का प्रयोग कर देंगे इसमें, ऑलवेज ये है, ठीक है, always admire by the people, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं, बाय the people लिख देंगे, इस तरह से बनेगा। इसको फ्रीडम फाइटर को आप सब्जेक्ट बना लो, the freedom fighters are always admire by the people. इसके बाद है पंचुएशन, ठीक है, he said to me I am going to Delhi to see your to see your ailing mother, ठीक है, तो यहां से सबसे पहले I am बन जाएगा, I am going to Delhi, इतना हो गया सब्जेक्ट, ठीक है, I am going to Delhi to see your to see your ailing mother, ठीक है। He said हटा दीजिए आप इसको, इसका क्या मतलब, ये कह रही है, आई कह रही है तो इसके लिए लगा है, तो I am लिखेंगे, इसको कैपिटल रहेगा, I am going to Delhi, ठीक है, ये एल है, Delhi to see your ailing mother, ठीक है, इस तरह से लिख देंगे। नेक्स्ट है आपका कि प्रयागराज एक प्राचीन ऐतिहासिक नगर है, तो इसमें सब्जेक्ट है क्या, प्रयागराज, ठीक है, तो कैसे इसको लिखेंगे, देखो इस तरह से हम लिख देते हैं प्रयागराज, ठीक है, प्रयागराज राज ऐतिहासिक नगर है, ठीक है। तो यहाँ पे इज लगाएंगे, प्रयागराज is a प्राचीन ऐतिहासिक का, प्राचीन का क्या होता है, एनसीएंट, ठीक है। तो इसको लिख देंगे एनसीएंट हिस्टोरिकल, ऐतिहासिक का हिस्टोरिकल, हिस्टोरिकल नगर है, नगर का सिटी। इसके बाद फुल स्टॉप लगा देंगे। इसका एक गौरवशाली इतिहास है, ठीक है। तो इसका मतलब किसका, प्रयागराज का, तो इसका यहाँ पे है तो इसके लिए इट का प्रयोग कर देंगे, ठीक है। इट, इसका एक गौरवशाली इतिहास है, it has लगा देंगे, ठीक है। It has a, अब देखो गौरवशाली का क्या होता है, ग्लोरियस होता है, क्या होता है, ग्लोरियस, लिख देंगे ग्लोरियस, इतिहास, गौरवशाली इतिहास है, ठीक है। गौरवशाली का लिख लिया, इतिहास का क्या होता है आपका, हिस्टोरी, हिस्टोरी, ठीक है। ये हो गया। यहाँ गंगा, यहाँ गंगा और यमुना का संगम है, तो यहाँ किसका संगम है, गंगा और ये इनका, तो यहाँ का के बाद संगम है तो इसी से हम उठा लेते हैं। देखो संगम का जो होता है वो होता है कन्फ्लुएंस, ठीक है। तो the confluence of, the confluence, ठीक है, कन्फ्लुएंस ऑफ, देखो the confluence of the नदी है बड़ा तो इसके आगे द लगेगा, द गंगा, इसको कैपिटल अक्षर से लिखेंगे द गंगा और एंड यमुना, ठीक है, and the Yamuna, the Yamuna, ठीक है, is here, यहाँ पे है तो is here लिख देंगे। इसके बाद है यहाँ उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय है, ठीक है। तो यहाँ पे का के बाद क्या है, उच्च न्यायालय है, तो का के बाद से ही आप उठा लो सब्जेक्ट। तो यहाँ पे उच्च न्यायालय का क्या होता है, the high court होता है। क्या होता है, the high court. Supreme court किसका होता है, the H I G H, the high court, the high court of of U P is here, ठीक है। उत्तर प्रदेश का यूपी, आपको उत्तर प्रदेश पूरा लिखना है। इस तरह से Prayagraj is an ancient is the historical city, it was a glorious history, the confluence of the Ganga and the Yamuna is here, the the high court of U P is here, यानी उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट यहाँ पे है। इस तरह से आपको बनाना है।
इसके बाद answer the following question in about thirty to forty words. What according to the Mandela is true freedom, यानी कि मंडेला के अनुसार जो सही स्वतंत्रता थी वो क्या थी। तो देखो यहाँ पे मंडेला के अनुसार हमने यहाँ पे लिखा है कि according to Mandela true freedom जो है means freedom not to be obstructed in the living a lawful life, ठीक है, यानी कि कानूनी रूप से जीवन जीने का ये फ्रीडम नहीं होता मंडेला के अनुसार, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है, या तो आप ये कर सकते from who have the inhabitants of Coorg descended as per the legend, या why was Kisa Gautami sad, what did she do in her hour of grief, ठीक है। तो किस्सा गौतमी जो थी वाज सैड थी वो because क्योंकि हर सन हैज डाइड, उसके जो सन था पुत्र था मर गया था। In her hour of the grief, वो प्रत्येक घंटे दुखित थी। She went from house to house, वो घर से घर पे दौड़ी। In search of the medicine, दवा की खोज में, टू केयर हिम, अपने पुत्र का केयर कर सके, ठीक है। तो ये इसका आंसर रहा, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। ना समझ में आया तो बताया करिए आप, और अच्छे से हम इसको लिख देंगे। इसके बाद है why was Lencho angry when he receive the letter, यानी कि रिसीव लेटर होने के बाद लेंचो दुखी इसलिए था क्योंकि उसे पूरा पैसा नहीं मिला था। नेक्स्ट है कि write a character sketch of Lencho, Lencho का आप करेक्टर स्केच लिखो, ठीक है। तो देखो जो लेंचो का करेक्टर स्केच था वो उस लेंचो का character, he was a hard working farmer, एक वो कठिन परिश्रम करने वाला फार्मर था, विथ मिनिमम रिसोर्स, बहुत कम धन पे, ठीक है। And work like an ox in the field, वो बैलों से अपने खेतों को जोतता था। He was a man of faith and hope, वो विश्वास फैथ, ठीक है, और आशा पे जीने वाला आदमी था। He even after losing their only source, और उसी चीज को वो खो देता है ऑफ the income, income की, he did not lose his hope, और उस आशा को वो खोना नहीं चाहता था, ठीक है। ये करेक्टर स्केच आप लेंचो हो गया। Why did Anne Frank maintain a diary, तो देखो एनी जो मेंटेन डायरी इसलिए रखते थे क्योंकि उसके कोई मित्र नहीं था। तो यही है, can you believe that she does not have any close and true friend, उसके पास उसके पास कोई भी सच्चा मित्र नहीं था, ठीक है। Friends who she can confide in, thought she had friend she was never able to truly open up about her feeling with them, उसकी कमी को महसूस न कर सके। So she decided to the confide all her thought, वो डिसाइड करती है and inner most feeling to her diary instead, और उस तरह की फीलिंग अपने डायरी से ही लेने लगती है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसमें क्या है। Why does the poet hold with those Those who favour fire, ठीक है, इसके बारे में आपको लिखना है। और अगर ये नहीं है तो write four lines any poem prescribe in your syllabus, do not copy the lines given in the question paper, यानी चार लाइन का कोई कविता लिखिए जो कि इस क्वेश्चन पेपर में ना आया हो। आठवां, write the central idea of any one of the following poems, Amanda, fog, dust of snow. देखो किसका लिखना है और आपको कैसे लिखना है, ये चीजें सबसे मेन चीजें जानना। तो यहाँ पे देखो हमने लिखा है डस्ट ऑफ स्नो का, किसका है, डस्ट ऑफ स्नो का। The short and the beautiful poem dust of snow has been composed by Robert Frost. These poem tells us the importance of nature things, ठीक है, नेचर के बारे में बताती है। इन ह्यूमन लाइफ, यानी ह्यूमन के जीवन में नेचर का कितना इंपॉर्टेंट है role. The poet was in upset mood, poet upset mood होता है तो he was standing under a hemlock tree, hemlock tree के अंदर चला जाता है नीचे। Then the crow shook down the dust of snow over the poet, suddenly his upset mood was the change, जैसे वो पौधे के नीचे जाता है उसका अपसेट मूड चेंज हो जाता है इनटू हैप्पीनेस, खुशियों में बदल जाता है। And he being to enjoy the nature, और वो प्रकृति से इंजॉय करने लगता है। इसका स्क्रीनशॉट लेना, ये लिखना बिल्कुल सेम, ठीक है, पूरे नंबर मिलेंगे, इस तरह से लिखना है। एंड इसके बाद है कि answer any one of the following about thirty to forty one, what was the only way to save Tricki, यानी ट्रिकी को सेव करने का केवल एक जो वजह था वो क्या था, ठीक है, क्या किससे वो ट्रिकी बच सकती थी। The best way to the solve this problem is the by avoiding deforesting and the moving towards afforesting, that is planting trees. We should all strive to save our home which is the planet, ठीक है, ये इसका सेव करने का एक तरीका था। और इसके बाद है कि who were the importance people in Ebright's life and why, ठीक है, यानी जो इब्राइट वैज्ञानिक थे उसके जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट कौन लोग थे, उनकी माता थी और वो क्यों थी, ठीक है, इसी के बारे में बताया कि Ebright's mother Jacqueline Catherine Ebrights was the most important person in the Ebright's life. He had lost his father early, जल्दी वो अपने पिता को खो चुकी थी खो चुके थे। And his mother took great pains, और उनकी माता जी काफी बड़े ग्रेट यानी महान बड़े पेन यानी दर्द से जूझ रही थी, टू बरिंग हिम अप, ठीक है, उभर रही थी। She bought him a lot of books, उन्हें बुक खरीद कर दिया करती थी, microscope, telescope and the camera खरीद कर इब्राइट को दिया करती थी, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद answer any one of the following about sixty word, write a character sketch of Hari Singh, ठीक है, हरि सिंह का आपको क्या करना है, कैरेक्टर स्केच लिखना है। तो Hari Singh was a small time thief, वह कम समय तक चोर था। Hari Singh was not his the actual name, उसका हरि सिंह एक्चुअल नेम नहीं था। And he kept changing names, वो अपना नाम को चेंज किया था, सो that ताकि the police could not get hold of him, मुझे पुलिस पकड़ ना सकी। He was a liar, वो झूठा था, एज वेल because क्योंकि he even lied to Anil that he could cooks, ठीक है, His main job was the be friends with people and then decided them and rob them and run away, ठीक है, उसका ये मेन मकसद था। इस तरह give a character sketch of Richard Bright, किसी एक का लिखना था। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करेगा। मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।